हेलो गाइज, नमस्कार, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आवश्यक दिशा निर्देशों को, जो कि दिल्ली जिला न्यायालय परीक्षा 2021 से संबंधित है। यानी कि जो एग्जामिनेशन अथॉरिटी है इसने जो दिशा निर्देश दिए हैं वो ठीक है, क्योंकि इन दिशा निर्देशों को जान लेना बहुत ज़रूरी है अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आपको जब किसी डॉक्यूमेंट की कमी महसूस होती है या फिर कोई दिक्कत होता है तो वो सिचुएशन बहुत ही खतरनाक सिचुएशन होता है और पूरे दिमाग की दही हो जाती है। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, छोटा सा वीडियो है, ठीक है, आप लोगों के एग्ज़ाम से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, छोटी-छोटी मगर मोटी बातें हैं। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आगे की वीडियो को। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला जो निर्देश दिया गया है वो है प्रवेश पत्र अंतरिम रूप से जारी किया जाता है। ठीक है, अभ्यर्थी सुनिश्चित कर लें कि वे इस परीक्षा में शामिल होने के लिए सभी पात्रता शर्तें पूरी करते हैं। तो सबसे पहले आपको सुनिश्चित कर लेना है कि आपके अंदर वो सारी पात्रता हैं जो कि इस एग्ज़ाम अथॉरिटी के द्वारा मांगा गया है। ठीक है, यानी कि दिल्ली जिला न्यायालय परीक्षा 2021 में जो अर्हता थी, जो, जो योग्यताएं मांगी गई थी, वो योग्यताएं आप पूरी करते हैं कि नहीं। ठीक है, चलिए अब हम दूसरा देख लेते हैं। इसी में दूसरा पॉइंट जो है, परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति दिए जाने के लिए इस प्रवेश पत्र का प्रिंट आउट लाना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, मतलब आपको आपका एडमिट कार्ड प्रिंट करवा के उसको लेकर जाना बहुत ही आवश्यक है, उसके बिना आपको एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री नहीं होगी। उसके साथ साथ आपको क्या लेके जाना है, आप अपने आईडी को लेके जाएंगे। ठीक है, किसको लेके जाएंगे, अपने आईडी को, पहचान पत्र को लेके जाना है। जैसे कि आपका पैन कार्ड हुआ, आपका जो मतदाता पहचान पत्र हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस हुआ, या फिर पासपोर्ट या आधार कार्ड या किसी सरकारी संगठन द्वारा जारी फोटो पहचान पत्र। ठीक है, तो आप इन आईडी प्रूफ में से कोई एक आईडी प्रूफ लेकर एग्जामिनेशन हॉल के लिए जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला हम निर्देश देख लेते हैं। अगला निर्देश जो है वो है, आपके पास अगर एडमिट कार्ड में फ़ोटो जो है वो साफ़ नहीं आ रही है, ठीक है, उसमें जो स्कैन्ड फ़ोटो है वो बिल्कुल साफ़ नहीं है, धुंधला है, तो आप लोग क्या करेंगे, तीन फ़ोटो रंगीन, ठीक है, पासपोर्ट साइज में लेंगे और उसको लेकर आपको एग्जामिनेशन हॉल में जाना है। ठीक है, सेल्फ अटेस्टेड फ़ोटो होनी चाहिए। ठीक है, तो आपके वहाँ पर जो एग्जामिनेशन अथॉरिटी होगा, एग्जामिनर होगा, उसको आपके आईडी से वेरीफाई करके वहाँ पर लगवाएगा, ठीक है। और इसके बाद अगला जो है वो देखते हैं, वो ये है कि लिखने के लिए आपको केवल बॉल पॉइंट पेन को ही लेके जाना है, यानी कि काला और नीला जो बॉल पॉइंट पेन होते हैं उनका ही उपयोग करना है ओ एम आर सीट को भरने के लिए, ठीक है। मतलब जो भी आपको उत्तर पत्रक मिलता है जिसको ओ एम आर सीट बोलते हैं, उसको हम ब्लू या ब्लैक, ठीक है, बॉल पॉइंट पेन से ही भरेंगे, ठीक है। उसके अलावा आपको परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने से पहले अपना नाक और मुंह ढकने के लिए मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो उसके लिए आपको सूटेबल मास्क लेके जाना है जो आपके लिए क्या हो, सुविधाजनक हो, ठीक है। तो ऐसा मास्क लगा के जाइएगा, आपको ज़्यादा सूटेबल रहेगा, ठीक है। वरना वहाँ पे जाने के बाद आपको फिर भेजेंगे जाओ मार्केट से आ, मास्क लेके आइए, तो वहाँ पे दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, मास्क भी लेके जाना है, ठीक है। उसके बाद अगले उसमें कहा गया है कि आपको परीक्षा केंद्र के भीतर ना मोबाइल फ़ोन ले जाना है, ना कोई ब्लूटूथ ले जाना है, ना ईयर ईयरबड या कोई इलेक्ट्रॉनिक यंत्र, घड़ी वगैरह जो भी चीज़ें हैं जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, ठीक है, वो आपको लेकर नहीं जाना है, वहाँ पर वर्जित है। अपना बैग वैग भी जितनी भी चीज़ें हैं आपको गेट के बाहर ही जमा करा दिया जाएगा, ठीक है। वहाँ पे जमा कराने का व्यवस्था है कि नहीं है ये हम नहीं कह सकते, लेकिन मैक्सिमम जो एग्ज़ाम सेंटर होते हैं वहाँ पे जमा कराने की व्यवस्था करा दी जाती है। फ़िलहाल यहाँ पे जो लिखा गया है आपको खुद ही व्यवस्था करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग। नाक की पिन है, ब्रेसलेट है, कान की बाली, आकर्षण आभूषण है, कड़ा आदि जैसी वस्तुएं पहनने से बचें। उस दिन आप लोग क्या करें, जितना कम से कम चीज़ें हैं ये आभूषण वगैरह कम धारण करें, ठीक है। उसके बाद आपको ये भी जान लेना ज़रूरी है कि ये एग्ज़ामिनेशन कितने घंटों का होगा, कितने क्वेश्चंस का होगा, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको सब बता रहा हूँ, ठीक है। तो एग्जामिनेशन जो है इसमें क्वेश्चन जो आएंगे वो सौ क्वेश्चंस होंगे। इस एग्जामिनेशन पेपर को हल करने का जो टाइम पीरियड है, टाइम ड्यूरेशन है, वो 120 मिनट, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर मिलेंगे, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो उस पर एक नंबर और गलत करते हैं तो 0.25 नंबर काट दिए जाएंगे, ठीक है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। तो चलिए हम आगे के पॉइंट्स को देखते हैं। इसमें बहुत ही सामान्य से पॉइंट्स हैं जिनको आपको जानना भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है, इस समय आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ ही आप लोगों के लिए एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आप अपने एग्ज़ाम्स को अच्छे से दें, बिल्कुल टेंशन फ्री होके, ठीक है। आपकी कितनी तैयारी हुई है, कितनी नहीं तैयारी हुई है, दिमाग से निकाल के अपने एग्ज़ाम पे केवल फोकस करें। कल एग्ज़ाम देना है फ्री माइंड से, ठीक है। तो आप लोग एग्ज़ाम दीजिए, ऑल द बेस्ट. मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.